हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपने प्रैक्टिकल सेशन में एक दूसरा एनिमल पढ़ेंगे, that is horseshoe crab, या फिर हम इसे किंग क्रैब भी कहते हैं। तो यहाँ पर आप इसका एक डायग्राम देख सकते हैं अपनी नेचुरल हैबिटेट के अंदर। So this is Atlantic horseshoe crab Limulus. तो ये Limulus है जिसके अंदर यहाँ पर हम इसमें एक हेलमेट शेप्ड इसका शेल देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर इसके कलर की। यहाँ पर जो है वो एक light tan to dark brown colour का इसके ऊपर जो है वो एक हेलमेट शेप का शेल होता है और लेग्स और गिल्स जो है यहाँ पर इसके रेडिश ब्राउन कलर के होते हैं जिनके ऊपर वाइट कलर की मार्किंग्स होती हैं। एवरेज साइज जो है इसका करीब जो है ये 24 इंच लंबा और 12 इंच वाइड होता है। फीमेल्स जो है वो मेल्स के कंपैरिजन में साइज में बड़ी होती हैं। हैबिटेट की बात करते हैं तो ये शैलो से लेकर के डीप वाटर के अंदर करीब करीब सभी तरह के बॉटम में पाया जाता है, चाहे वो सैंडी बॉटम है या रॉकी बॉटम है उसमें। और हम इसको जो है वो पूरे साल जो है इनको देख सकते हैं। एंड ज़्यादा जो विजिबिलिटी इनकी बढ़ जाती है वो स्प्रिंग सीजन में जब इनका ब्रीडिंग टाइम आता है। अब जैसा कि इसका नाम है horseshoe crab, but it is not a true crab. True crab जो है ये नहीं है और ये it is more closely related to spiders, ticks, scorpions, उनको रिलेटेड है। तो इसमें जो है वो जो ब्राउन कलर का horseshoe shaped helmet shaped इसका शेल है वो इसको जो है प्रोटेक्ट करता है और इस तरह से ये जो है अपने प्रीडेटर्स जो हैं, शार्क्स हैं, टर्टल्स हैं, सीगल्स हैं, उनसे ये बचा हुआ रहता है इस हॉर्स शू शेप्ड शेल की वजह से। यहाँ पर जो है वो एक स्पाइन लाइक टेल जो है इसके अंदर प्रेजेंट होती है, लेकिन ये कोई वेपन की तरह से इसको नहीं यूज़ करता है, लेकिन इसको जो है वो टर्न होने में जो है ये मदद करती है।
और ये जो है वो इससे जो है because ये एक बॉटम ड्वेलिंग एनिमल है तो इसको जो है एक रडार की तरह से भी ये यूज़ करता है। वॉक करने के लिए क्रैब में जो है वो पाँच पेयर ऑफ लेग्स प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पर जो है जो लास्ट पेयर है उसके अंदर जो है वो फाइव फिंगर्स प्रेजेंट होती हैं। अब यहाँ पर जो है वो ट्रू क्रैब्स की तरह से जो है इनके लेग्स जो हैं उनमें लॉन्ग और स्लेंडर क्लॉज होते हैं, लेकिन ये प्रोटेक्शन के लिए जो है वो नहीं यूज़ होते हैं। यहाँ पर ये लेग्स जो हैं इसको ईटिंग में मदद करते हैं और वो जो फूड है इसका उसको तोड़ने में, टीयरिंग के अंदर मदद करते हैं और यहाँ पर जो माउथ इसका सेंट्रली लोकेटेड माउथ होता है वहाँ तक उस फूड को ले जाने में भी मदद करते हैं। अगर हम इसको पलटते हैं और दूसरी साइड से देखते हैं तो यहाँ पर जो है वो हमें बुक गिल्स जो हैं इसके अंदर दिखाई देते हैं, जो कि फोल्डेड लीव्स ऑफ पेपर जो है, जैसे बुक के पन्ने होते हैं बिल्कुल उसकी तरीके के ये दिखाई देते हैं। और ये बुक गिल्स जो हैं इनको ये ब्रीदिंग के लिए यूज़ करता है। अब अगर हम इसकी लाइफ हिस्ट्री और बिहेवियर की बात करते हैं तो एडल्ट हॉर्सशू क्रैब्स जो हैं वो डीप वाटर्स से माइग्रेट करते हैं और इस तरीके से किनारों के ऊपर आ जाते हैं और वहाँ पर जो है वो पानी के एजेस के ऊपर ये लार्ज नंबर के अंदर इकट्ठे हो जाते हैं। अब यहाँ पर जो है वो मेल्स कंपैरेटिवली फीमेल से साइज़ में छोटे हैं, लेकिन इनके अंदर एक मॉडिफाइड हुक जो है वो फर्स्ट पेयर ऑफ क्लॉज जो है इनके उसमें प्रेजेंट होता है और वो उनको मीटिंग में मदद करता है। Then क्योंकि हम सभी जानते हैं कि आर्थ्रोपोड्स की जो कैरेक्टरिस्टिक है कि ये मोल्टिंग से ग्रो करते हैं, तो यहाँ पर जो है जो जुवेनाइल हॉर्सशू क्रैब्स होते हैं या यंगर जो होते हैं उनके अंदर जो है वो मोल्टिंग ज़्यादा होती है और इस तरीके से वो ओल्ड शेल जो है वो अपना उसको शेड कर देते हैं और वो सॉफ्ट जो है शेल वहाँ पर नीचे से ग्रो होकर के कुछ ही दिनों में हार्ड हो जाता है। और हम इस तरह के जो हैं वो मोल्टेड शेल्स को भी जो है वो किनारों पे देख सकते हैं। यहाँ पर जो है वो मैच्योर होने में इन्हें 9 से 11 साल का वक्त लग जाता है और कुछ जो है वो क्रैब्स को 30 इयर्स तक भी जो है वो रहते हुए देखा गया है।
तो इस तरीके से ये जो हैं वो स्मॉल एनिमल्स जो हैं, बाइवाल्व्स हैं, वर्म्स हैं, डेट्रीटस है या दूसरे इन्वर्टिब्रेट्स जो हैं उनके ऊपर फीड करते हैं। अब एक और स्पेशल फीचर की हम यहाँ पर बात करते हैं कि अटलांटिक हॉर्सशू क्रैब्स जो हैं उनको हम लिविंग फॉसिल्स कहते हैं, क्योंकि ये जो है वो जो प्रिमिटिव आर्थ्रोपोड्स हैं उनमें से एक है जो कि एक बहुत ही लंबा पीरियड जो है वो से एग्जिस्ट करते आ रहे हैं। अगर हम पुराने टाइम से इनको देखते हैं तो प्राइमरीली जो है इनको फर्टिलाइज़र्स की तरह से या चिकन फीड, पिग फीड की तरह से यूज़ किया जाता था और अभी भी जो है वो इनको अमेरिकन ईल जो है उसको पकड़ने के लिए एज अ बेट जो है यूज़ किया जाता है। कुछ मेडिकल रिसर्च हैं जिसके अंदर भी जो है इसको यूज़ किया जाता है। दूसरी बात यहाँ पर जो है वो इसके ब्लड का जो कलर है वो ब्लू होता है और इस वजह से भी जो है इस कंपाउंड को इसमें से प्राप्त करने के लिए और कुछ डिजीजेस हैं जिनमें स्पाइनल मेनिंजाइटिस है, उसके अंदर जो है वो बैक्टीरियल कंटामिनेशन जो है उसको कम करने में इसका यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से अगर वाइल्ड में हम देखते हैं तो अटलांटिक हॉर्सशू क्रैब जो है वो एक थ्रेटन्ड एनिमल है जो पॉल्यूशन की वजह से, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की वजह से या इंक्रीज्ड हार्वेस्टिंग जो है वो फॉर मेडिकल रिसर्च के लिए जो है यूज़ होने की वजह से उसका काफ़ी नुकसान हो रहा है और उसको कंजर्व करने की ज़रूरत है। यहाँ पर हम कुछ इनके पिक्चर्स देख सकते हैं जो कुछ ब्रीडिंग टाइम के हैं। यहाँ पर जो है वो इसको हाथ में लिया हुआ है और नीचे से जो है ये रेड कलर के इसके लेग्स को हम देख सकते हैं। यहाँ पर भी एक काफ़ी क्लियर जो है वो ये बॉटम के ऊपर दिखाई दे रहा है क्रैब। ये जो है वो हम इसको वेंट्रल साइड से जो है वो देख सकते हैं। यहाँ पर भी जो है ये क्रैब है। ये बहुत क्लियरली हम इसको डॉर्सल और वेंट्रल साइड से देख सकते हैं। ये इसको शैलो वाटर के अंदर हम देख सकते हैं। अब बात करते हैं बिहेवियर की। अब हमारे पास में इसके अंदर जो है वो कई सारी इसकी Limulus की स्पीशीज़ हैं और हमने जो है वो इसको जो है वो एक फैसिनेटिंग क्रिएचर जो है वो हॉर्स शू क्रैब को यहाँ पर मान रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है वो ये एक ऐसा एनिमल है जिसका नेचुरल प्रीडेटर्स जो है वो ऑलमोस्ट नहीं है, लेकिन ह्यूमन बीइंग ही जो है वो इसका सबसे बड़ा यहाँ पर एक प्रीडेटर है। और जैसा कि अभी हमने पहले भी बात करी कि इसको कई सारी जो है वो मेडिकल रिसर्च के अंदर जो है वो इस एनिमल को यूज़ किया जाता है, जैसे ल्यूकीमिया डायग्नोसिस जो है और विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी को डिटेक्ट करने के लिए भी जो है वो ये एनिमल को हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से जो है वो अगर हम इसके डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है वो इसकी बॉडी जो है वो भी एक एंटीरियर सिफेलोथोरेक्स और एक पोस्टीरियर एब्डोमेन के अंदर डिवाइडेड है। एक स्पाइक शेप्ड इसमें टेल या जिसे हम टेल्सन कहते हैं और वो इसके अंदर प्रेजेंट होती है। उसके बाद में जो है वो यहाँ पर जो इसका लेग्स इसके अंदर प्रेजेंट हैं और यहाँ पर जो है वो लोकोमोशन और फीडिंग जो है वो इसके अंदर ऑलमोस्ट क्लोजली रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पर जो है वो एनिमल इसके अंदर it chews only when it moves. तो दूसरी बात जो है वो हॉर्स शू क्रैब्स जो हैं उनके अंदर टेन आईज हैं उसकी बॉडी के ऊपर, ऑल ओवर बॉडी के ऊपर ये लोकेटेड हैं और इसमें जो है वो ज़्यादातर जो है they are located on the back और साइड जो है एनिमल की वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। और कुछ जो हैं वो उसमें फोटो रिसेप्टर्स जैसे उनमें टेल के ऊपर भी उनकी प्रेजेंट होती हैं। और इसमें रेस्पिरेशन जैसा कि हमने पहले भी बात की थी, यहाँ पर जो है वो इसमें छह पेयर ऑफ अपेंडेजेस जो कि अंडर साइड ऑफ एब्डोमेन में अटैच्ड होते हैं, जिन्हें हम गिल बुक्स कहते हैं, उनके द्वारा इसमें होती हैं। अब यहाँ पर जो है वो अगर इसकी हॉर्स शू क्रैब की हम स्पीशीज़ की बात करते हैं तो हमारे पास में फोर स्पीशीज़ हैं हॉर्स शू क्रैब्स की जो वर्ल्ड में आजकल पाई जाती हैं। और उसमें जो है वो केवल Limulus है ऐसी एक स्पीशीज़ जो कि अटलांटिक ओशन के अंदर पाई जाती है। और रिमेनिंग थ्री जो हैं वो साउथ ईस्ट एशिया जहाँ पर जो है वो पाई जाती हैं, जहाँ पर उनके एग्स भी जो हैं कुछ जगह पे एज ए फ़ूड यूज़ होते हैं। तो इस तरीके से जो है ये एक ओमनीवोरस स्केवेंजर जो कि स्मॉल बाईवाल्व्स पे, मॉलस्क्स पे, वर्म्स पे, डेड फ़िश या एल्गी के ऊपर फ़ीड करने वाला एनिमल है। Thank you.